नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, लोकसभा चुनाव नज़दीक है और nagpur जिले के रामटेक लोकसभा के बारे में आज हम चर्चा करेंगे कि किस किस विभिन्न पार्टियों से कौन कौन से लोगों का नाम अभी चर्चे में है और किन्हें उम्मीदवारी मिल सकती है, तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन चर्चे में फिलहाल कितने लोग हैं, किस पार्टी से, उसके बारे में आज हम आपसे जिक्र करेंगे। चर्चा करेंगे कि कांग्रेस से पहले कितने उम्मीदवार हैं। एक सबसे पहले हम जिक्र करेंगे किशोर गजभिये का। किशोर गजभिये आपको बता दूं कि पूर्व I P S अधिकारी रह चुके हैं, आ, लेकिन सूत्र बताते हैं कि इन्हें I P S रहते हुए nagpur में इन्हें काम करने का अवसर प्राप्त नहीं हुआ। हालांकि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में इन्होंने कांग्रेस से चुनाव लड़ा था, लेकिन उस समय शिवसेना बी जे पी गठबंधन में जो कृपाल तुमाने उम्मीदवार थे उनसे इन्हें हार का सामना करना पड़ा था। दूसरा नाम आता है राजू पारवे का। राजू पारवे उमरेड विधानसभा में रहते हैं। सन दो हज़ार चौदह तक शिवसेना में काफ़ी सक्रिय थे, लेकिन शिवसेना ने चौदह में इन्हें विधानसभा की उम्मीदवारी नहीं दी, जिसके बाद इन्होंने अपक्ष लड़ा, जिसमें इन्हें हार का सामना करना पड़ा। दो हज़ार उन्नीस में इन्होंने कांग्रेस में प्रवेश लिया और भाजपा के रनिंग एम एल ए सुधीर पारवे को इन्होंने हराया। खैर, बताया जाता है कि राजू पारवे को जीत दिलाने में पूर्व मंत्री राजेंद्र मुड़क का बड़ा योगदान बताया जाता है। वहीं दूसरी ओर सूत्र बताते हैं कि बी जे पी के वरिष्ठ नेताओं के साथ राजू पारवे के संबंध मधुर हैं। तीसरा नाम आता है कुणाल राउत। कुणाल राउत nagpur शहर में रहते हैं। पूर्व ऊर्जा मंत्री और nagpur के पालक मंत्री रह चुके नितिन राउत के सुपुत्र हैं। इन्होंने जब पहली बार युवा कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ा तो इसमें उन्हें हार का सामना करना पड़ा, लेकिन इन्होंने युवाओं के बीच महाराष्ट्र भर में एक अच्छा जनसंपर्क बनाकर रखा, जिसकी वजह से वहीं दूसरी बार जब युवा कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव हुआ तो उसमें इन्होंने जीत हासिल की। अब शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे की तरफ से अगर देखें तो अभी जो नाम चर्चे में है वो एक सुरेश साखरे का है। सुरेश साखरे के बारे में बताया जाता है कि आ, सन दो हज़ार उन्नीस बीस में जब ये बी एस पी के प्रदेश अध्यक्ष थे उस समय उद्धव ठाकरे के नेतृत्व में शिवसेना में इन्होंने प्रवेश लिया। इनका जनसंपर्क लोकसभा रामटेक में कितना है ये अभी तक खुलकर सामने नहीं आ पाया है। दूसरा नाम जो चर्चे में है वो है उत्तम कापसे। उत्तम कापसे के बारे में बताया जाता है कि ये मूल शिवसैनिक हैं। अपने पार्टी से ये पूर्व तहसील प्रमुख रह चुके हैं और फिलहाल इन्हें रामटेक लोकसभा के सह संपर्क प्रमुख की जिम्मेदारी दी गई है और शिवसेना के खासदार विनायक राउत के करीबियों में से एक नाम इनका भी बताया जाता है। अब हम बी जे पी की बात करें तो बी जे पी से नाम आता है सुधीर पारवे। सुधीर पारवे उमरेड विधानसभा में रहते हैं, दो बार विधायक रह चुके हैं। सन दो हज़ार उन्नीस में जैसा कि मैंने आपको बताया कि राजू पारवे से इन्हें हार का सामना करना पड़ा।
लेकिन हारने के बाद भी इन्होंने अपना जनसंपर्क अभी भी काफ़ी कायम रखा है, काफ़ी हद तक अच्छा है। लोकसभा में अभी भी कोशिश कर रहे हैं कि इनका जनसंपर्क बना रहे। दूसरा नाम अरविंद गजभिये का है। अरविंद गजभिये nagpur ग्रामीण में रहते हैं, पूर्व nagpur ग्रामीण अध्यक्ष रह चुके हैं और भाजपा के वरिष्ठ नेताओं के साथ में इनके संबंध काफ़ी अच्छे हैं। सहकार जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्र में भी इनके संबंध काफ़ी अच्छे बताए जाते हैं। बीजेपी से तीसरा नाम चल रहा है एडवोकेट धर्मपाल मेश्राम का। धर्मपाल मेश्राम nagpur में रहते हैं, भाजपा के प्रवक्ता हैं और लोकसभा के लिए कुछ क्षेत्रों में फिलहाल इनका भी नाम सामने आया है। अब शिवसेना शिंदे गुट, फिलहाल हमारे सर्वे में अभी एक ही नाम सामने आया है खुलकर, वह है कृपाल तुमाने, जो फिलहाल इस वक्त भी यहाँ रामटेक लोकसभा के खासदार हैं और ये दो बार से लगातार खासदार यहाँ बने हुए हैं। अब तुमाने के बारे में मेरा कुछ ज़्यादा बोलना उचित नहीं है क्योंकि लगातार दो बार से यहाँ के खासदार हैं, तो आप अच्छी तरह से भली भांति इनके बारे में सब कुछ जानते हैं, तो मुझे लगता है कि किसी परिचय के मोहताज नहीं है, आप खुद ही इनके बारे में सब कुछ समझते हैं। खैर, आने वाले समय में हम ऐसे ही सर्वे फिर से आप तक लेकर आते रहेंगे और निष्पक्ष सच आप तक हम ज़रूर लेकर आएंगे। हमारे साथ आप बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN news पे। जय हिंद।